नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Internet की नई क्लास में। ये हमारी Internet की क्लास नंबर 18 है और इस क्लास के अंदर मैं आप सभी लोगों को online form भरना सिखाने वाला हूँ। जितने भी गवर्नमेंट जॉब आती है उसका आप फॉर्म online कैसे भर सकते हो, इस वीडियो के अंदर आपको पूरी कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। online form भरना तो हम लोग सीखेंगे ही, साथ में मैं आपको उन सभी बातों को भी बताऊंगा जो कि आपको online form भरते वक्त ध्यान देनी होती है। और कमाल की बात तो ये है कि जिस तरीके से मैं आप सभी लोगों को online form भरना सिखाने वाला हूँ, ये आप जो है अपने mobile फ़ोन से भी कर सकते हो और अगर आपके पास लैपटॉप है तो लैपटॉप से भी कर सकते हो, computer से भी कर सकते हो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो LIKE SHARE SUBSCRIBE तो आप जरूर करिएगा। दोस्तों, जब भी हम online form भरने की सोचते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में यही सवाल आता है कि आखिर कौन-कौन सी जॉब आई है, यानी कि प्रेजेंट टाइम में गवर्नमेंट की कौन-कौन सी जॉब आई है, सबसे पहले तो हमें यही पता होना चाहिए। इसके बाद जो दूसरा हमारे मन में सवाल आता है कि उस जॉब का फॉर्म अप्लाई करने के लिए किस वेबसाइट पर जाना होगा, यानी उस जॉब की वेबसाइट कौन सी है। तो सबसे पहले मैं आपको इन दोनों सवाल के जवाब दे देता हूं। इसके बाद जो है हम लोग जानेंगे कि कैसे जो है जॉब के लिए online form भरा जाता है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जितनी भी जॉब हैं उन सभी जॉब की अलग-अलग वेबसाइट बनाई गई है, यानी कि अपने इंडिया के अंदर जितनी भी नौकरियों के फॉर्म भरे जाते हैं उन नौकरियों के फॉर्म जो है अलग-अलग वेबसाइट पर ही भरे जाते हैं। उन सभी के लिए अलग-अलग वेबसाइट बनाई गई है। जैसे अगर आपको एसएससी का फॉर्म भरना है तो आपको एसएससी की वेबसाइट पर जाना होगा, अगर नेवी का फॉर्म भरना है तो नेवी की वेबसाइट पर जाना होगा, रेलवे का फॉर्म भरना है तो रेलवे की वेबसाइट पर जाना होगा, एसबीआई का फॉर्म भरना है तो एसबीआई की वेबसाइट पर जाना होगा। इसी तरीके से इंडिया में जितनी भी नौकरियां हैं उन सभी के लिए अलग-अलग वेबसाइट बनाई गई हैं और अलग-अलग वेबसाइट पर ही जाकर के आपको फॉर्म भरना होता है। अब सवाल ये भी बनता है कि इतनी सारी वेबसाइट को याद कौन करेगा? तो भैया आपको याद करने के लिए कौन बोल रहा है? आपको याद करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है और इन सभी वेबसाइट को याद रखना इतना आसान भी नहीं है। तो सवाल ये भी बनता है कि जब हम इन वेबसाइट को याद नहीं करेंगे तो हमें पता कैसे चलेगा कि कौन-कौन सी जॉब आई है और उस जॉब के लिए किस वेबसाइट पर जाकर के अप्लाई करना है। तो इसका सोल्यूशन केवल और केवल एक वेबसाइट पर ही आपको मिल जाएगा, यानी कि केवल और केवल एक ही वेबसाइट को आपको याद रखना है। केवल उसी एक वेबसाइट पर आपको कौन-कौन सी जॉब आई है वो भी जानकारी मिल जाएगी, कौन-कौन सी जॉब आने वाली है वो भी जानकारी मिल जाएगी और उस जॉब को अप्लाई करने के लिए वहां पर वेबसाइट का लिंक भी दिया जाएगा, डायरेक्ट आप उस पर क्लिक करके अप्लाई भी कर सकते हो। यानी कि दोस्तों कहने का मतलब यह है कि ढेर सारी वेबसाइट को।
आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, केवल एक वेबसाइट को आप याद रखिएगा, उसी वेबसाइट पर आपको सारी जानकारियाँ मिलने वाली हैं। कैसे अप्लाई करना है, कौन सी जॉब आई है, कैसे रिजल्ट देखना है, कैसे एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, किस वेबसाइट से एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा, किस वेबसाइट पर आपको अप्लाई करना है, सारी जानकारियाँ आपको उस वेबसाइट पर मिल जाएंगी। और आपको बताता चलूँ कि जितने भी सीएससी सेंटर वाले हैं, जो भी जनसेवा केंद्र चलाते हैं या फिर जो लोग साइबर कैफे चलाते हैं, online form वगैरह भरते हैं, वो लोग इसी वेबसाइट का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो चलिए मैं आपको वो वेबसाइट सबसे पहले बताता हूँ, इसके बाद जो है online form भी भर करके दिखाऊंगा। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल ओपन कर लेना है। अगर आप ये वीडियो mobile फ़ोन से देख रहे हैं तो भी आप जो है गूगल ओपन कर लीजिए। गूगल ओपन करने के बाद जो है आपको ये जो सर्च बार दिखाई दे रहा है, इसके अंदर आपको लिखना होता है सरकारी रिजल्ट। जैसे ही आप सरकारी रिजल्ट लिख करके गूगल में सर्च करेंगे तो सबसे पहली ये जो वेबसाइट मिल रही है डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम, आपको इसी वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो है आप सरकारी रिजल्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाओगे और वेबसाइट का इंटरफेस कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। अब इस वेबसाइट पर आपको जो है जितनी भी नई नई जॉब आई हैं उसका डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा। जितने भी आंसर की आए हैं, जितने रिजल्ट आए हैं, जितने जो है एडमिट कार्ड आए हैं, या फिर अगर आपको सिलेबस भी डाउनलोड करना है तो यहाँ पर डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा। दरअसल दोस्तों ये वेबसाइट करती क्या है, थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ कि जितनी भी नई नई जॉब आती है ना, उन जॉब के लिए जो वेबसाइट बनाई गई है उन वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक जो है आपको इस वेबसाइट पर दे दिया जाता है। बस आपको उस लिंक पर क्लिक करना होता है और आप उस जॉब के लिए online अप्लाई करने के लिए डायरेक्ट उस वेबसाइट पर चले जाते हो जिस पर वो जॉब आई है। जैसे कि मान लीजिए अगर एसएससी का कोई फॉर्म निकला है तो एसएससी की वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक जो है आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएगा। बस आपको उस पर क्लिक करना होगा और डायरेक्ट आप एसएससी की वेबसाइट पर चले जाओगे अप्लाई करने के लिए। इसी तरीके से जितनी भी नई नई जॉब आती हैं, जितने भी नए नए रिजल्ट आते हैं, एडमिट कार्ड आती है या फिर कहें आंसर की आती है, उन सभी का डायरेक्ट लिंक जो है ये वेबसाइट हमको दे देती है और हमें ज़्यादा इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और इसी वेबसाइट से हम लोग सीधा उसे इस्तेमाल कर लेते हैं। अक्सर आपने देखा होगा जब आप किसी भी जनसेवा केंद्र पर या फिर जो है साइबर कैफे पर online form भरवाने गए होंगे तो अक्सर लोग जो है सरकारी रिजल्ट वेबसाइट का ही इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि दोस्तों online form भरने के लिए अलग अलग वेबसाइट बनाई गई हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो उतनी सारी वेबसाइट को याद करना थोड़ा सा मुश्किल काम है, जिसकी वजह से जो है हमें केवल इसी वेबसाइट को याद करने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि इस वेबसाइट पर जितने भी नए नए फॉर्म आते हैं और जितने भी रिजल्ट आते हैं, एडमिट कार्ड, आंसर की, वो सारे लिंक हमको जो है यहाँ पर मिल जाते हैं। सिर्फ हमें क्लिक करके हम जो है उन सभी कामों को कर सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस वेबसाइट पर हमें मिलती है, जो कि हम लोग आगे बात करने वाले हैं। अब सवाल ये भी बनता है कि इस वेबसाइट पर कैसे हमें पता चलेगा कि कौन सी नई जॉब आई है या फिर रिजल्ट आया है या फिर एडमिट कार्ड आया है। तो ये जानने के लिए हम लोग थोड़ा सा नीचे चलेंगे। वैसे मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर ये जो मेनू बार दिए गए हैं, यहाँ पर भी आपको latest job, result, admit card, answer key, syllabus, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। आप इन पर भी क्लिक करके ये सारे काम कर सकते हैं। इसके अलावा जितनी भी जॉब ज़्यादा पॉपुलर होती है उनको इस तरीके से हाईलाइट किया जाता है। यहाँ पर आप यहाँ पर भी क्लिक करके इनके बारे में जान सकते हैं और फॉर्म को भर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप थोड़ा सा नीचे की साइड में आओगे तो कुछ इस तरीके से भी काफ़ी सारी जॉब को जो है हाईलाइट करके रखा जाता है। आप डायरेक्ट जो है इन पर भी क्लिक करके इनके लिए अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि अगर आपको यूपी डीएलएड का 2023 का online अप्लाई करना है तो आप डायरेक्ट इस पर क्लिक करेंगे तो आप जो है इस तरीके के पेज पर आएंगे, जहां पर आपको जो है कुछ और भी डिटेल मिल जाएंगी, कब तक लास्ट डेट है, कितनी फीस लगने वाली है। और इसके बाद जो है नीचे की साइड में आने के बाद यहाँ पर आपको अप्लाई करने का डायरेक्ट लिंक भी मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप जो है यूपी डीएलएड की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाओगे। अब देख सकते हो आप यूपी डीएलएड की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गए हो और आप डायरेक्ट यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। इसी तरीके से यहाँ पर और भी जो है जॉब के बारे में बताया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि एमपी कांस्टेबल 2023 online अप्लाई के बारे में भी लिंक दिया गया है और बिहार कांस्टेबल भी दिया गया है। यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता दूं कि इस वेबसाइट पर आपको इंडिया के अंदर जितनी भी जॉब निकलती हैं, चाहे वो किसी भी राज्य की हो, सभी की जानकारियां आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएंगी। ठीक है, तो आपको ये नहीं समझना है कि केवल एक ही राज्य की जानकारी यहाँ पर आपको मिलेगी। ठीक है, सभी राज्यों की जितनी भी जॉब आती हैं सभी का लिंक जो है यहाँ पर दिया जाता है। इसके अलावा अगर आप थोड़ा सा नीचे की साइड में आओगे तो यहाँ पर जो है आपको कुछ इस तरीके से ऑप्शन मिल जाते हैं। पहला है रिजल्ट का, दूसरा है एडमिट कार्ड, तीसरा है लेटेस्ट जॉब का। अब देखिए इसके अंदर जितनी भी नई नई जॉब आई रहेंगी उन सभी का लिंक जो है यहाँ पर आपको मिल जाएगा। जितनी भी नई जॉब आती हैं उन सभी का लिंक आपको यहाँ पर मिलेगा। यहाँ पर आने के बाद जो है आप व्यू मोर पर क्लिक करके और भी जो है जॉब को देख सकते हो। इसके अलावा जो है जितने भी एडमिट कार्ड आते हैं वो आपको लिंक यहाँ पर दिया गया होता है। आप एडमिट कार्ड वाले सेक्शन में आकर के यहाँ पर जितने भी एडमिट कार्ड आए हैं उनको देख सकते हो। इसके अलावा जो भी जॉब के लिए आपने अप्लाई किया था उस, उसका एग्जाम दिया था और उसका अगर रिजल्ट आ गया है तो आप जो है यहाँ पर रिजल्ट वाले सेक्शन में आकर के यहाँ पर अगर उसका लिंक दिया है तो डायरेक्ट जो है आप उस पर क्लिक करके रिजल्ट भी देख सकते हो। नीचे की साइड में जो है व्यू मोर के ऑप्शन भी दिए गए हैं। इन व्यू मोर के ऑप्शन पर क्लिक करके और भी जो है जॉब के बारे में आप यहाँ पर जो है देख सकते हो। इसके अलावा अगर आपको आंसर की डाउनलोड करना है तो यहाँ पर लिंक दिया गया होता है। सिलेबस डाउनलोड करना है तो यहाँ पर, और जितने भी एडमिशन के लिए फॉर्म भरे जा रहे हैं वो जो है एडमिशन वाले सेक्शन में आपको सारे के सारे लिंक मिलेंगे। जैसे कि देखिए यूपी डीएलएड का भी यहाँ पर आपको मिल जाता है, आप यहाँ से जो है online कर सकते हो। इसके अलावा जो है यूपी पॉलिटेक्निक जीआई कप 2023 के लिए भी यहाँ पर जो है करेक्शन चालू है। इसके अलावा और भी जो है यहाँ पर एडमिशन के फॉर्म भरे जा रहे हैं। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट लिंक भी यहाँ पर दिए गए होते हैं और सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन का भी लिंक दिया गया होता है, जैसे पैन कार्ड के लिए या फिर आधार कार्ड के लिए या फिर आधार कार्ड डाउनलोड भी कर सकते हो। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लिंक भी है। ये तो रही इस वेबसाइट की जानकारी। अब जो है आप इस वेबसाइट पर आने के बाद जो है आराम से अपनी जॉब को ढूंढ सकते हो। अब जो है हम लोग बात कर लेते हैं कि कैसे आपको online अप्लाई करना होता है। तो लेटेस्ट जॉब के अंदर काफ़ी सारी जॉब आई हुई हैं।
मैं आपको जो है ये वाला फॉर्म खोल करके दिखा देता हूँ, एमपी पुलिस कांस्टेबल online का। हम इस पर क्लिक करेंगे, इसके बाद ये लोड लेगा, फिर आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आने के बाद और भी डिटेल बताई गई है, जैसा कि यहाँ पर जो है इंपॉर्टेंट डेट भी बताया गया है कि कब से ये फॉर्म भरा जा रहा है और कब तक इसकी लास्ट डेट है, और एग्जाम की जो फीस देने की लास्ट डेट है वो भी बताई गई है, करेक्शन की डेट भी बताई गई है, और एग्जाम कब से स्टार्ट होगा ये भी बताया गया है, एडमिट कार्ड कब से अवेलेबल होगा ये भी डेट कुछ दिनों बाद यहाँ पर आ जाएगी। इसके अलावा एप्लीकेशन की फीस कितनी होने वाली है ये भी यहाँ पर बताई गई है, जनरल और अदर स्टेट के लिए बताई गई है, S C S T O B C के लिए भी बताई गई है, किसके थ्रू आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हो ये भी यहाँ पर बताया गया है। इसके अलावा एज की लिमिट भी बताई गई है कि कितनी एज तक आपको लिया जाएगा। इसके अलावा जो है यहाँ पर टोटल वैकेंसी भी बताई गई है कि यानी टोटल पोस्ट कितनी है और किस पोस्ट के लिए कितना आपका पढ़ा लिखा होना जरूरी है ये भी बताया गया है, यानी कितनी आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए। इसके अलावा जो है किस कैटेगरी में कितनी पोस्ट को रखा गया है ये भी यहाँ पर बताया गया है। नीचे आने के बाद जो है दूसरी पोस्ट के लिए भी यहाँ पर जो है आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है बताई गई है। इसके अलावा जो है फिजिकल एलिजिबिलिटी की डिटेल भी यहाँ पर दी गई है, मेल फीमेल के लिए क्या क्या चीज़ें ज़रूरी हैं आप इसे पढ़ सकते हो। नीचे आने के बाद जो है आपको थोड़ा सा और नीचे आना है, यहाँ पर जो है अप्लाई करने का डायरेक्ट यहाँ पर लिंक दिया गया है और रजिस्ट्रेशन करने का भी लिंक दिया गया है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो आप जो है इस वेबसाइट पर डायरेक्ट जो है पहुंच जाओगे। वेबसाइट पर आने के बाद जो है आप डायरेक्ट यहाँ से अप्लाई भी कर सकते हो। अभी जो मैंने डिटेल बताई है वो सारी की सारी डिटेल आप जिस भी पोस्ट पर क्लिक करोगे, जिस भी जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हो, वो सभी डिटेल जो है आपको उसके अंदर दी गई होती है कि कितना आपका पैसा लगेगा, कब से डेट स्टार्ट हो चुकी है, कब तक लास्ट डेट है और कौन कौन सी पोस्ट है, किस पोस्ट के लिए कितनी जो है आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, मतलब सारी डिटेल आपको वहां पर जो है मिल जाएंगी, आप उसे आराम से पढ़ सकते हो। तो यहाँ पर मैं जो आपको फॉर्म भर के दिखाने वाला हूँ वो लास्ट वाला फॉर्म होगा, Delhi DDA various post online form 2023। इसी का फॉर्म online करके मैं आपको दिखाने वाला हूँ। जिस तरीके से हम लोग इसका रजिस्ट्रेशन करेंगे, online फॉर्म भरेंगे, वही प्रक्रिया लगभग सभी फॉर्म में जो है अप्लाई होती है। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। तो हम जो है इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो है जैसा कि मैंने आपको बताया कि सभी पोस्ट के अंदर जो है आपको जानकारियां मिल जाती हैं, जैसे एप्लीकेशन की फीस, इंपॉर्टेंट डेट, इसके अलावा जो है एज की लिमिट, इसके बाद जो है कितनी पोस्ट है, कितना आपका क्वालिफिकेशन एजुकेशन का होना चाहिए, ये सब चीज़ें बताई गई हैं। इसके अलावा जो है यहाँ पर कैटेगरी वाइज भी पोस्ट आपको बताई जाती है। थोड़ा सा नीचे आने के बाद जो है डायरेक्ट यहाँ पर अप्लाई करने के लिए लिंक भी आपको दे दिया जाता है। तो हमें क्या काम करना होता है, इसी लिंक पर क्लिक कर देना होता है। इसके बाद जो है हम डायरेक्ट उस वेबसाइट पर पहुंच जाते हैं। तो हम जो है दिल्ली की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो रजिस्ट्रेशन करने का और लॉगिन करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो किसी भी वेबसाइट पर अगर आपको online form भरना है तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है, इसके बाद लॉगिन करना होता है। तो हम क्या काम करेंगे, रजिस्टर पर क्लिक करेंगे।
जैसे ही आप रजिस्टर पर क्लिक करोगे तो इसके बाद जो है आपके सामने कुछ इस तरीके से इंस्ट्रक्शन दिए जाएंगे। इस इंस्ट्रक्शन में यही चीज़ लिखी है कि मोजिला फायरफॉक्स या फिर क्रोम ब्राउज़र या फिर माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउज़र का इस्तेमाल करें, काफ़ी ज़्यादा सेफ रहेगा। तो इसे हम जो है क्लोज करते हैं, ज़्यादा कुछ उसमें लिखा नहीं था। इसके बाद जो है आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने का ऑप्शन मिल जाता है। किसी भी फॉर्म को online अप्लाई करने के लिए आपको कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होती है, थोड़ा सा इस पर भी हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले तो आपको पर्सनल डिटेल्स आपकी पता होनी चाहिए, या फिर जिसका भी आप online form भर रहे हैं उसकी पर्सनल डिटेल भरनी होती है, एजुकेशनल डिटेल भी भरनी होती है, फोटो सिग्नेचर डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होता है, mobile नंबर और ईमेल आईडी, इन सभी चीज़ों की लगभग सभी फॉर्म में जो है ज़रूरत पड़ती है। तो ये सारी चीज़ें को आपको जो है कलेक्ट करके रख लेना है। अब देखिए यहाँ पर जो भी चीज़ें हम भरेंगे ये सभी चीज़ें जो है लगभग सभी फॉर्म में जो है आपसे पूछी जाती हैं, बहुत ही बेसिक चीज़ें होती हैं। काफ़ी सारे लोग जो है online form भरते वक्त सोचते हैं कि कहीं हमसे गलती तो नहीं हो गई। बिल्कुल भी नहीं, जो चीज़ें आपसे मांगी गई है बस वही तो आपको डालनी है। क्या आपको अपना नाम नहीं पता है, mobile नंबर नहीं पता है, ईमेल एड्रेस नहीं पता है, घर का पता नहीं है, यही सब बेसिक डिटेल मा-, मांगी गई है। मम्मी पापा का नाम मांगा जाता है, पोस्ट का नाम मांगा जाता है, जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। बहुत ही बेसिक डिटेल है, बस आपको अपने दिमाग से ये चीज़ें निकाल देनी है कि आपसे फॉर्म में जो है भरते वक्त गलती हो जाएगी, कुछ भी नहीं होगा। जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हमसे पूछा गया है पोस्ट का नाम, तो यहाँ पर जो है जितनी भी पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली है उन सभी पोस्ट का नाम यहाँ पर जो है दिखाई देगा। तो यहाँ पर हम जो है जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे उसको जो है सेलेक्ट कर लेंगे। हम जो है इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो हम इसे सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर देख सकते हो ये वाली जो पहली पोस्ट है इसी के लिए हम लोग अप्लाई कर रहे हैं, जिसके अंदर एक सौ चौरानवे पद खाली हैं और इसकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है टेन प्लस टू, यानी अगर आप बारहवीं पास है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपकी जो इंग्लिश की टाइपिंग स्पीड है वो भी बताया गया है कि पैंतीस वर्ड प्रति मिनट होनी चाहिए और अगर हिंदी की टाइपिंग स्पीड तीस वर्ड, वर्ड प्रति मिनट है तो भी काम चल जाएगा। एज लिमिट अट्ठारह से सत्ताईस साल के अगर आप हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। तो मैं इसी का जो है अप्लाई करने वाला हूं इसी पोस्ट के लिए। तो पोस्ट हमने भर दिया है, कोड ऑटोमेटिक आ जाएगा, इसे भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कैंडिडेट का फुल नेम, तो यहाँ पर आपको अपना फुल नेम डाल देना है और अगर आप किसी दूसरे का भर रहे हैं तो उसका फुल नेम डाल दीजिएगा। ध्यान आपको ये देना होता है कि जो आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट है ना, उसी को आप हाथ में ले लीजिएगा, उसमें जो भी डिटेल दी गई है वही डिटेल आपको भरनी होती है। जैसे कैंडिडेट का नाम, जिसका फॉर्म भर रहे हैं, माता का नाम, पिता का नाम, इसके बाद जन्म तिथि आपको जो है हाई स्कूल के मार्कशीट से ही भरनी होती है। यहाँ पर देखिए बताया भी गया है कि टेंथ के सर्टिफिकेट से आप जो है भरिएगा। तो हमें जो है यहाँ पर कैंडिडेट का नाम भर देना है जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। इसके बाद जो है उसका mobile नंबर इसके अंदर डाल देना है, यही mobile नंबर को इसके अंदर कंफर्म mobile नंबर में भी डाल देना है। अगर आपके पास अल्टरनेट mobile नंबर है तो आपको इसके अंदर डाल देना है, वरना नहीं है तो भी आप यहाँ इसको छोड़ सकते हो। यहाँ पर आपको एक और चीज़ का ध्यान देना होता है कि जहाँ जहाँ पर ये स्टार बना हुआ है ना, इन चीज़ों को आपको भरना ज़रूरी होता है। जहाँ पर स्टार नहीं बना है उसे नहीं भी भरोगे तो भी काम चल जाएगा। तो अगर आपके पास दूसरा mobile नंबर है तो आप उसे यहाँ पर भर सकते हो, वरना छोड़ दीजिएगा। एक ईमेल आईडी इसके अंदर डाल देना है और इसी ईमेल आईडी को इसके अंदर कंफर्म ईमेल आईडी में भी डाल देना है। इसके बाद जो है जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है। ऊपर की सारी डिटेल भरने के बाद जैसा मैंने आपको बताया आपकी बेसिक डिटेल मांगी गई है, आप उसे भर सकते हैं। इसके बाद आपको जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो है इस तरीके से एक आपको कैप्चा दिखाई देगा, तो आपको ये कैप्चा इसके अंदर सेम जैसा लिखा होता है कैप्चा, सेम आपको जो है उसी तरीके से कैप्चे को भरना होता है। कैप्चा अगर आपको समझ नहीं आता है तो यहाँ पर एक रिफ्रेश का बटन दिया गया होता है, इस पर क्लिक करके नया कैप्चा भी आप मंगा सकते हो। कैप्चा भरने के बाद जो है आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पर बताया गया है कि OTP receive to your mobile number और ईमेल, आपके mobile नंबर और ईमेल पर जो भी आपने डाला होगा उस पर ओटीपी गया होगा। यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। जो भी आपके mobile नंबर पर ओटीपी भेजा जाता है उसको इसके अंदर डालने के बाद आपको वैलिडेट ओटीपी पर क्लिक करना होता है और इसके बाद जो है आपके सामने OTP has been validate successful का मैसेज आ जाएगा। अगर आपने ओटीपी सही डाला होगा तो सक्सेसफुल का मैसेज आ जाएगा, आप ओके पर क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद आपका ऊपर का काम हो गया है। अब आपको जो है I agree पर क्लिक कर देना है और नीचे की साइड में ये जो कैप्चा दिया गया है सेम इसके अंदर भर के कैप्चा भरने के बाद आपको रीवेरीफाई पर क्लिक करना है। इसके बाद आपकी डिटेल नीचे दिखाई देंगी, जो कि मैंने थोड़ा सा ब्लर कर दिया है। इन सभी को डिटेल को आपको देख लेना है। अगर आपकी ये सारी की सारी डिटेल सही पाई जाती है तो यहाँ पर ये जो चेक बॉक्स दिया गया है इन सभी को चेक बॉक्स को टिक कर देना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने इस तरीके से अगर नोटिस आता है तो आपको I agree पर क्लिक कर देना है, यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो है आपको रजिस्ट्रेशन का सक्सेसफुल का मैसेज आएगा, आपकी जो है रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर दिखाई देगा। आप जो इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हो या फिर जो है आप इसे लिख करके भी रख सकते हैं। यहाँ पर यह भी बताया गया है कि आपका लॉगिन आईडी और पासवर्ड आपके ईमेल पर और mobile नंबर पर एसएमएस के थ्रू जो है भेज दिया गया है। यहाँ पर आपको जो है क्लोज पर क्लिक करना है। अब जो है हमने अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिया है। इसी तरीके से आपको अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना होता है हर एक फॉर्म में। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाने के बाद अब आपको इस फॉर्म को पूरा जो है फिलअप करना होगा। फॉर्म को पूरा फिलअप करने के लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा गो टू एप्लीकेशन का, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। या फिर मान लीजिए कभी कभार ये लॉग आउट हो जाता है, सर्वर काम नहीं करता है, तो दोबारा से आपको लॉग इन करना है। लॉग इन कैसे करना है, आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है जो कि मैंने आपको बताया था। यहाँ पर हमने जो है रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लिया है। अब हमें जो है लॉगिन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर हमको अपनी लॉगिन डिटेल डाल करके ये कैप्चा इसके अंदर भर करके लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन डिटेल में हमसे यूजर आईडी पूछा गया है, तो यूजर आईडी और पासवर्ड दोनों आपके ईमेल पर भेजा गया है, वही दोनों इसके अंदर आपको भरना है। ये कैप्चा इसके अंदर भर के लॉगिन पर क्लिक करना है। इसके बाद दोबारा से आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा। दोबारा से आपको क्लोज पर क्लिक कर देना है। अब आपको जो है यहाँ पर गो टू एप्लीकेशन पर क्लिक करना है फॉर्म को पूरा फिलअप करने के लिए। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा यहाँ पर लोडिंग लेगा, तब तक आपको वेट करना है। इसके बाद यहाँ पर क्लोज पर क्लिक करना है।
थोड़ा सा नीचे की साइड में आना है। यहाँ पर आपका एप्लीकेशन नंबर सबसे पहले दिखाई देगा, जिस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है वो पोस्ट दिखाई देगी। यहाँ पर जो भी डिटेल छूटी हुई है बस वही डिटेल भरते हुए आपको आगे बढ़ना है, जिसमें आपको सबसे पहले अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको कैलेंडर से अपनी डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है। यहाँ पर आपको अपनी नेशनलिटी बतानी है। अगर आप इंडिया के रहने वाले हैं तो पहला वाला ऑप्शन चूज करेंगे। नीचे आपसे पूछा गया है कि क्या आप जम्मू कश्मीर के रहने वाले हैं, तो अगर आप जम्मू एंड कश्मीर में रहते हैं तो यस पे क्लिक करेंगे, वरना आप नो पे क्लिक करेंगे। नीचे आपसे जो है रिजर्वेशन कैटेगरी पूछा गया है, तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो सारी की सारी कैटेगरी दिखाई देंगी। आप जिस भी कैटेगरी के रहने वाले हैं वो कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे। अगर आप जनरल सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपसे कुछ भी नहीं मांगा जाएगा। अगर आप जो है यहाँ पर ओबीसी सेलेक्ट करेंगे तो सर्टिफिकेट नंबर मांगा जाता है। जो भी आपने जाति प्रमाण पत्र बनवाया है उस जाति प्रमाण पत्र का सर्टिफिकेट नंबर होता है, वही आपको इसके अंदर डालना है और जिस डेट को ये सर्टिफिकेट जारी किया गया था वो डेट आपको इसके अंदर डालनी है। थोड़ा सा नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको अपनी पर्सनल डिटेल भरनी होगी, जिसमें आपका नाम पहले से ही यहाँ पर भरा हुआ मिलेगा। बस आपको अपने पिताजी का नाम और अपनी माताजी का नाम यहाँ पर भरना है। यहाँ पर आपको बताना है कि आपकी जो है शादी हो गई है या फिर नहीं। यहाँ पर आपको बताना है कि आपका रिलीजन क्या है, आप हिंदू है या मुस्लिम है या फिर जो भी है आप यहाँ पर भर सकते हैं। मोबाइल नंबर जो है ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा। फादर्स नेम और मदर्स नेम यहाँ पर आपको जो है हाई स्कूल की मार्कशीट से भरना है, इतना ध्यान देना है। नीचे आपसे जो है टेस्ट सिटी प्रेफरेंस मांगा गया है तो आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको दिल्ली एनसीआर मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा, ये हो जाएगा। तो ये बेसिक डिटेल है, ये बेसिक डिटेल जो है सभी फॉर्म में आपको मिलती है, जैसे अपना नाम, माता का नाम, पिताजी का नाम, मैरिड, अनमैरिड, हिंदू या मुस्लिम जो भी है। ये तो ये बेसिक डिटेल है, इनको आप बड़े ही आसानी से भर सकते हैं। इसके बाद आपसे पूछा गया है कि क्या आप फिजिकली हैंडीकैप है, अगर हाँ तो यस पर क्लिक करेंगे, वरना नो पर क्लिक करेंगे। अगर आप यस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बताना पड़ेगा डिसेबिलिटी टाइप, सब टाइप बताना पड़ेगा, कितना परसेंट डिसेबल है, ये सारी चीजें बतानी पड़ेगी। लेकिन अगर आप नहीं हैं तो आप नो पर क्लिक करेंगे। नीचे आपसे पूछा गया है कि क्या आप एक्स सर्विस मैन हैं, तो अगर हाँ तो यस पे क्लिक करेंगे, वरना आप नो पर क्लिक करेंगे। नीचे आपसे पूछा गया है कि क्या आपने सेंट्रल गवर्नमेंट में कभी काम किया है या फिर जो है डीडीए एम्प्लॉयज हैं, तो अगर आपने काम किया है तो आप इसको टिक करेंगे, वरना आप जो है नन ऑफ दिस पर क्लिक करेंगे और इसके बाद जो है सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है आपका डेटा इस तरीके से सेव हो जाएगा। यहाँ पर आप ओके पर क्लिक करेंगे। अब आपको जो है अपना एड्रेस भरना होगा। इसके अंदर जो है आपको अपना कंप्लीट एड्रेस भर देना है। जो भी आपका एड्रेस है पूरा आप इसके अंदर एड्रेस भरेंगे। और अगर आपका जो है ये ऊपर वाला एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो आप यस पर क्लिक करेंगे। ऊपर वाला एड्रेस जो है नीचे ऑटोमेटिक जो है फिल हो जाएगा। इसके बाद जो है आप दोबारा से सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद ये भी डेटा आपका जो है सेव हो जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब आपको जो है अपनी क्वालिफिकेशन डिटेल भरनी होगी, जिसमें आपको जो है सबसे पहले कक्षा दस की डिटेल भरनी होगी। आपको जो है नेम ऑफ द बोर्ड, जिस भी बोर्ड से आपने पास किया है वो बोर्ड इसके अंदर भरना है। अगर आपने जो है यूपी बोर्ड से पास किया है, यूपी बोर्ड भरेंगे, बिहार से पास किया है, जिस भी बोर्ड से पास किया आपने वो बोर्ड आपको इसके अंदर भरना है। पासिंग ईयर आपको डालना है, इंस्टीट्यूट का नेम डालना है। इसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करके यहाँ पर परसेंटेज सेलेक्ट करना है और कितने नंबर आपको मिले थे और टोटल जो है कितने मार्क्स का आपका पेपर था वो आपको भर देना है। इसके बाद परसेंटेज ऑटोमेटिक कैलकुलेट होकर के आ जाएगा। इसी तरीके से आपको जो है इंटरमीडिएट की डिटेल यानी कक्षा बारह की डिटेल यहाँ पर भरनी होती है। सेम ऊपर वाला ही प्रोसेस आपको अपनाना है। जिस बोर्ड से आपने पास किया है, जिस ईयर में आपने पास किया है, अपने स्कूल का नाम लिखना है, कौन सा सब्जेक्ट आपने लिया था और इसके बाद जो है यहाँ पर आपको क्लिक करके यहाँ पर परसेंटेज सेलेक्ट करना है। यहाँ पर कितने मार्क आपको मिले थे यानी आपने कितने नंबर पाए हैं और मैक्सिमम पेपर कितने नंबर का था, परसेंटेज ऑटोमेटिक जो है कैलकुलेट होकर के आ जाएगा। सारी डिटेल भरने के बाद अगर आपने जो है इंटर में बायो लिया था तो आप बायो भरेंगे, अगर आपने मैथ लिया था तो मैथ इसके अंदर भर देंगे। इसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पर आपको ग्रेजुएशन की डिटेल भरनी है। अगर आपने ग्रेजुएशन किया होगा तो भर सकते हैं, वरना इसे भरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। जिस पोस्ट के लिए हम लोग अप्लाई कर रहे हैं उसमें केवल हाई स्कूल और इंटर मांगा गया था, जो कि डिटेल हमने ऊपर भर दी है। ये जो हमने हाई स्कूल और इंटर की डिटेल भरी है ना, ये आपको अपने हाई स्कूल की मार्कशीट से और इंटर की मार्कशीट से बस देख देख के भरना होता है। बहुत ही ज़्यादा आसान है, बस आपको घबराना नहीं है। बस हाई स्कूल इंटर की मार्कशीट पास में रखनी है, उसमें से देख देख के आपको भर देना है। और बीए की डिटेल आपसे यहाँ पर कंपलसरी मांगी नहीं गई है, इसको भरना भी इतना ज़रूरी नहीं है। यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर स्टार लगे हुए हैं, ये सारी डिटेल आपको भरना ज़रूरी है, लेकिन इनमें देखोगे कोई भी स्टार नहीं लगा है, इसे आप नहीं भी भरोगे तो भी काम चल जाएगा। और इसके अलावा यहाँ पर एडिशनल क्वालिफिकेशन भी मांगी गई है, यानी कि अगर आपने कोई और भी क्वालिफिकेशन की है, कोई और भी पढ़ाई की है तो उसको भी आप यहाँ पर बता सकते हो। फिलहाल हम इसे भी नहीं भरेंगे। इसके बाद जो है आपसे नीचे पूछा गया है स्किल टेस्ट लैंग्वेज, आप जो है ये टेस्ट किस लैंग्वेज में देना चाहते हैं, तो हम यहाँ पर हिंदी सेलेक्ट करेंगे। आपको अगर इंग्लिश आती है तो आप इंग्लिश भी सिलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद जो है अब आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद ये भी डेटा जो है आपका सेव हो जाएगा, आप ये देख सकते हो। यहाँ पर हम ओके पर क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर आपसे जो है आपका फोटो अपलोड करने के लिए बोल रहा है और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए बोल रहा है। आप जो है फॉर्म भरते वक्त ज़्यादातर लोगों के साथ यहीं पर जो है प्रॉब्लम आती है कि अक्सर काफ़ी सारे लोग जो है फोटो को रीसाइज नहीं कर पाते हैं, उसका केबी में साइज को बदल नहीं पाते हैं और ना ही सिग्नेचर को। यहाँ पर देखिए आप जैसे ही ये आई बटन पे लेके जाएंगे तो यहाँ पर बताया गया है कि आपकी जो फोटो होनी चाहिए ना वो 50 केबी से 80 केबी के बीच में ही होनी चाहिए और इसका जो रेजुलेशन होना चाहिए वो 200 डीपीआई का होना चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा जो है सिग्नेचर वाले पे भी लेके जाओगे तो यहाँ पर भी बताया गया है 50 केबी से 80 केबी के बीच में ही होनी चाहिए और ये केवल और केवल ओनली जेपीजी या फिर जेपीईजी होनी चाहिए, यानी कि जो आपकी फोटो है कम से कम 50 केबी जरूर होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा 80 केबी से ऊपर ना हो। तो अब ये फोटो को रिसाइज कैसे करेंगे और सिग्नेचर को रिसाइज कैसे करेंगे, चलिए इस पर हम लोग बात करते हैं। अब दोस्तों फोटो को सिग्नेचर को साइज में कैसे करना है इसके लिए आपको जो है YouTube पर आकर के सर्च करना है फ़ोटो एंड सिग्नेचर रिसाइज कैसे करें GULAB GURU, लास्ट में आप ज़रूर लिख दीजिएगा। इससे ये होगा कि जो मैंने वीडियोस बनाए हैं वो आपको मिल जाएंगे। पहली वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया है कि आप अपने mobile फ़ोन से ही फ़ोटो, सिग्नेचर और डॉक्यूमेंट का साइज कैसे कम कर सकते हैं, कैसे उसको रिसाइज कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरी वीडियो के अंदर मैंने आपको ये भी बताया है कि आप अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप से जो है फ़ोटो का साइज कम कैसे कर सकते हैं, कैसे उसको रिसाइज कर सकते हैं। तो आप इन दोनों वीडियो को देख लीजिएगा और फोटो का साइज और सिग्नेचर का साइज कम करने के बाद आपको दोबारा से यहाँ पर आना है और फोटो को अपलोड करने के लिए यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ से जो है आपको यहाँ पर फोटो को सिलेक्ट करना है। हम इस पर क्लिक करेंगे, जहाँ पर भी आपने फोटो रखी है फोटो को सिलेक्ट करेंगे, ओपन पर क्लिक करेंगे, फोटो यहाँ पर अपलोड हो जाएगी सक्सेसफुल, जैसा कि आप देख सकते हो। इसके बाद यहाँ पर क्लोज पर क्लिक करेंगे, फोटो आपकी अपलोड हो गई है। इसी तरीके से आपको जो है सिग्नेचर भी अपलोड करना है, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करके सिग्नेचर सेलेक्ट करना है। सिग्नेचर सेलेक्ट करने के बाद ओपन पर क्लिक करना है, सिग्नेचर भी यहाँ पर अपलोड हो जाएगा, क्लोज पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए फोटो और सिग्नेचर दोनों चीजें यहाँ पर अपलोड हो गई हैं। आप चाहो तो यहाँ पर जो है व्यू पर क्लिक करके फोटो और सिग्नेचर को भी देख सकते हो कि आपने कौन सा फोटो और सिग्नेचर अपलोड किया है। इसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है, डिक्लेरेशन में आपको इन सभी पे टिक लगा देना है। जो जो ये है टिक सभी पे लगाइएगा। नीचे आने के बाद ये जो कैप्चा दिया है सेम इसके अंदर भरने के बाद आपको जो है सबमिट पर क्लिक करना है। आप चाहो तो प्रीव्यू पर भी क्लिक करके अपनी सारी डिटेल को देख सकते हो। मैं यहाँ पर कहूँगा कि आप एक बार प्रीव्यू पर क्लिक करके ज़रूर अपनी सारी डिटेल को देख लीजिएगा, कहीं पर मिस्टेक तो नहीं है। मैंने यहाँ पर सारी डिटेल को बिल्कुल सही तरीके से भरा है, इसलिए मैं जो है प्रीव्यू पर क्लिक नहीं करने वाला हूँ। लेकिन जब भी आप online form भरें तो एक बार प्रीव्यू पर क्लिक करके ज़रूर देख लें कि आपने जो डिटेल भरी है वो डिटेल बिल्कुल सही सही है या फिर कहीं पर मिस्टेक हो गया है। और कहीं पर अगर मिस्टेक भी हो जाता है तो वहाँ पर एडिट करने का ऑप्शन मिल जाता है आपको, आप दोबारा से उस डिटेल को एडिट भी कर सकते हो। ये कैप्चा भरने के बाद जो है आपको सबमिट पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है इस तरीके से कुछ इंस्ट्रक्शन आएगा, यहाँ पर आपको जो है I agree पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप देखोगे कि आपको इस तरीके से एक नोटिस मिलेगा जिसमें लिखा होगा your application form has been submitted successful. आपको इसे क्लोज पर क्लिक कर देना है। आपकी सारी की सारी डिटेल यहाँ पर दिखाई देंगी, जो कि मैंने थोड़ा सा ब्लर कर दिया है, आप दोबारा से इसे जो है देख सकते हो। दोस्तों हमने फॉर्म तो कंप्लीट भर दिया है, लेकिन एक चीज़ को आपने नोटिस किया होगा कि यहाँ पर पेमेंट करने के लिए आपको कोई भी ऑप्शन नहीं मिला होगा। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि हमने वो फॉर्म भरा है जिसमें जीरो पेमेंट था, यानी पैसा नहीं लग रहा था। अगर आप कोई ऐसा फॉर्म भरते हैं जिसमें फ़ीस लगती है तो बस छोटा सा और आपको काम कर देना है कि फ़ीस का पेमेंट कर देना है। फ़ीस का पेमेंट करना भी काफ़ी ज़्यादा आसान है, आप अपने फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम से भी पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास एटीएम कार्ड है तो आप एटीएम कार्ड के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद जो है आपका फॉर्म सक्सेसफुल जो है सबमिट हो जाएगा। अब जो है यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है प्रिंट का, आप इस पर क्लिक करके अपने इस फॉर्म को प्रिंट करके रख सकते हो और अगर आपने दूसरे का online किया है तो आप इसे प्रिंट करके उसे दे सकते हो। तो दोस्तों जिस तरीके से मैंने आपको online form अप्लाई करना बताया है, लगभग इसी तरीके से सभी फॉर्म में जो है डिटेल को भरा जाता है, फोटो को अपलोड किया जाता है, सिग्नेचर को अपलोड किया जाता है। थोड़ा बहुत फ़र्क हो सकता है, थोड़ी कम डिटेल मांगी जा सकती है, थोड़ी ज़्यादा डिटेल मांगी जा सकती है, लेकिन जो फॉर्म भरने का तरीका है वो लगभग सभी फॉर्म में जो है इसी तरीके से आपसे डिटेल पूछी जाती है और आपको इसी तरीके से फॉर्म को भरना होता है। उम्मीद करूंगा दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और आपने online form कैसे भरा जाता है ये अच्छे तरीके से सीख लिया होगा। अगर आपको ये विडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर इस वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर अगर नए हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।